नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। OMG 2 में दिखाए गए संदेश का असर पड़ना शुरू हो गया है। कुछ स्कूलों ने इसे अमल किया है। मुंबई के करीब उल्हासनगर में एक एजुकेशन सोसाइटी ने निर्णय लिया है कि वे अपने स्कूलों में इस साल से सेक्स एजुकेशन का सिलेबस शामिल करने जा रहे हैं। कुछ दिन पहले वहां की सिंधु एजुकेशन सोसाइटी ने फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग रखी थी। इस स्क्रीनिंग में 15 स्कूलों के प्रिंसिपल, एक सौ चौरासी टीचर्स और वहां के लोकल एमएलए को बुलाया गया था। फिल्म के डायरेक्टर अमित राय भी इनवाइटेड थे। वहां सभी ने फिल्म की तारीफ की। इस मौके पर अमित राय ने कहा कि उनका फिल्म बनाने का मकसद पूरा हो गया है। डायरेक्टर अमित राय ने कहा कि मुझे खुशी है कि फिल्म में दिखाए गए सब्जेक्ट को गंभीरतापूर्वक लिया जा रहा है। यह एक ऐसा मोमेंट है जिसे मैं हमेशा संजोकर रखना चाहता हूं। मुझे खुशी है कि फिल्म न सिर्फ कमर्शियली अच्छा प्रदर्शन कर रही है, बल्कि हमारा संदेश बड़े पैमाने पर लोगों तक पहुंच गया है। इसकी वजह से हम अपने चारों तरफ बदलाव होता देख रहे हैं। इससे अधिक संतुष्टि क्या हो सकती है। स्कूलों में सेक्स एजुकेशन का शामिल होना OMG 2 मेकर्स के लिए एक बड़ी जीत है। एजुकेशन सोसाइटी इस फिल्म से इतनी प्रभावित हुई है कि उन्होंने अपने सिलेबस में ही शामिल कर लिया इसे। इस फैसले से यह तो साफ है कि देश अब अपनी शिक्षा प्रणाली में बदलाव करने के लिए पूरी तरह तैयार है। सेंसर बोर्ड एक तरफ फिल्म को ए सर्टिफिकेट दे रही है, दूसरी तरफ इसे समाज का हर वर्ग बिना किसी हिचकिचाहट के पसंद कर रहा है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।